Hello class 10th के स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग? बच्चे बहुत अच्छे होंगे और आपकी तैयारी बोर्ड एग्जामिनेशन के लिए बहुत अच्छे से चल रही होगी। मैं Vijeta Anand और आज के इस वीडियो में हम लोग एसिड बेसेस एंड सॉल्ट का 10 इयर्स प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस करने वाले हैं, क्योंकि आपको पता होगा कि सीबीएसई जो क्वेश्चंस करती है वो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस ही होता है, है ना। बहुत सारे ऐसे हाईलाइटेड क्वेश्चंस होते हैं जो बार-बार सीबीएसई में पूछ लिए जाते हैं, तो वही प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से ही वो सारा क्वेश्चन सीबीएसई करती है। तो आइए स्टार्ट करते हैं। इससे पहले हमने एसिड बेसिस एंड सॉल्ट का वीडियो करवाया था जिसमें मैंने 4 क्वेश्चन ही डिस्कस करवाए थे। आज के इस वीडियो में हम भी, आज के इस वीडियो में भी 4 क्वेश्चन ही डिस्कस करवाऊंगा। वो वीडियो हमारा पार्ट 1 बन गया था, ये वीडियो हमारा पार्ट 2 बनेगा, ठीक है। उसी वीडियो का ये पार्ट है। तो आइए स्टार्ट करते हैं बच्चों। तो यहां पर मेरा तो मार्कर मेरे जेब में ही रहता है, हाँ हाँ हाँ। तो यहां पर मैं क्वेश्चन पढ़ूंगा और आप लोगों को जवाब देने हैं कि list the important products of the chlor alkali process, write one important use of each. ये देखिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्लोर एल्कली प्रोसेस से। आपको क्वेश्चन यहां पे दिख रहा होगा, <coughs> chlor alkali process, chlor alkali process. देखो भाई, आपको क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि क्लोर एल्कली प्रोसेस का इंपॉर्टेंट प्रोडक्ट बताना है। तो देखो भाई, इसका क्लोर एल्कली प्रोसेस कहने का मतलब क्या हुआ कि यह एक प्रकार का ऐसा रिएक्शन है जिसमें क्लोर यहां पर क्लोरीन के लिए और एल्कली यहां पर एक एल्कली बनता है जिसका नाम है NaOH। इसके लिए यहां पर यह बात बताई गई है, क्योंकि यह जो रिएक्शन है इसमें क्लोरीन और एक एल्कली बनता है सोडियम हाइड्रोक्साइड, जिसके लिए इसका नाम पड़ गया है क्लोर एल्कली प्रोसेस। ओके, तो यहां पर यह जो क्लोर एल्कली प्रोसेस है इसमें कौन-कौन से इंपॉर्टेंट प्रोडक्ट बनते हैं, तो मैं बता दूं क्लोर एल्कली प्रोसेस में होता क्या है, जब हम लोग ब्राइन लेते हैं, ब्राइन किसको कहते हैं, जब NaCl को वाटर में मिक्स कर दो भाई आप, तो उसको हम ब्राइन कहते हैं, उस सॉल्यूशन को। तो ब्राइन सॉल्यूशन में अगर हम लोग इलेक्ट्रिसिटी पास करवाएंगे, क्या स्टूडेंट्स, ब्राइन सॉल्यूशन में अगर हम लोग इलेक्ट्रिसिटी पास करवाएंगे, है ना, तो यहां पर हम लोग को बनने वाला है NaOH प्लस में क्लोरीन गैस निकलता है यहां पर, और उसके साथ साथ हाइड्रोजन गैस भी निकलता है। ये हमारा सॉलिड, ये हमारा लिक्विड, ये हमारा एक्वस, ये हमारा गैस और ये हमारा गैस। ओके स्टूडेंट्स, तो यहां पर इंपॉर्टेंट प्रोडक्ट्स कौन-कौन से हो गए, यहां पर NaOH हमारा इंपॉर्टेंट प्रोडक्ट हो गया, फिर क्लोरीन इंपॉर्टेंट प्रोडक्ट हो गया, फिर हाइड्रोजन इंपॉर्टेंट प्रोडक्ट हो गया। और ये सारा का क्या बोल रहा है यहाँ पे, ये सारा का आप लोग को यूज बोल रहा है क्या, मैं देख लूं एक बार कंफर्म होने के लिए।
ओके, हाँ, ये सारे जो आपको इंपॉर्टेंट प्रोडक्ट क्लोर एल्कली प्रोसेस में बना, देखो मैं आपको पहले बता दिया कि यहाँ पर NaOH एक हम लोगों का एल्कली है और यहाँ पे क्लोरीन को क्लोर बोला गया है, तो इसीलिए इस प्रोसेस को क्लोर एल्कली प्रोसेस बोलते हैं, है ना। तो यहाँ पर NaOH, क्लोरीन और हाइड्रोजन गैस, ये सारा चीज प्रोड्यूस्ड होता है क्लोर एल्कली प्रोसेस में। तो इसका आपको यूज बताना है। तो आपको मैं बता दूं NaOH जो होता है इसका जो, अ, उपयोग होता है वो soap and detergent, soap and detergent बनाने में इसका उपयोग किया जाता है NaOH का। हमारा क्लोरीन जो है, हमारा जो आपको एक मिनट, आई एम सॉरी, यहाँ पे लॉक हो जाता है ना, यहाँ पर जो आपको क्लोरीन, हाँ क्लोरीन ही ना, हाँ क्लोरीन जो है वो वाटर को प्यूरिफाई करने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। वाटर में जो भी, अ, जर्म्स है उसको किल करने के लिए हमारा ये जो क्लोरीन गैस है उसका उपयोग किया जाता है। समझ में आया? और उसके बाद हाइड्रोजन की बात करोगे तो रॉकेट फ्यूल जो होते हैं उसका जो, अ, फ्यूल होता है, यानी रॉकेट में जो भी फ्यूल डाला जाता है वो हाइड्रोजन का ही होता है, लिक्विड हाइड्रोजन का होता है। समझ में आया? तो ये सारे इसके यूजेस हैं। समझ में आया? तो इसको आप लोग नोट कर सकते हैं। हम लोगों का यही क्वेश्चन था, है ना, हम लोग का यही क्वेश्चन था, आप लोग जल्दी से नोट कर लीजिए, मैं साइड हो लेता हूं। यही क्वेश्चन था कि list the important product of chlor alkali process. Chlor alkali process में कौन-कौन से, अ, प्रोडक्ट बनते हैं, तो मैंने बता दिया NaOH, क्लोरीन और हाइड्रोजन गैस। और उसके साथ साथ बता रहा था कि ये सारे प्रोडक्ट का यूज क्या-क्या है, मैंने यूज भी बता दिया। तो इसको आप लोग नोट कर लीजिए। हम लोग अगला क्वेश्चन आप लोग के सामने लेके आ रहे हैं। ये जो क्वेश्चन था वो 2020 में पूछा गया है, 2020 का ये क्वेश्चन है, तो इसको नोट डाउन कर ले, फिर अगला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। तो देखिए हम लोग का नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है स्टूडेंट्स, ध्यान से देखिएगा, यहाँ पे दिख रहा होगा, how is washing soda prepared from sodium carbonate, give its chemical equation and state the type of this salt and name the type of the, uh, hardness of water which can be removed by it. And this question is asked in 2020 CBSE board examination. तो चलिए इसको सॉल्व करते हैं स्टूडेंट्स। बहुत इजी क्वेश्चन है, कोई बड़ी चीज नहीं है। कह रहा है कि how washing how is washing soda prepared from sodium carbonate. Sodium carbonate हम लोग जानते हैं, यहाँ पे क्वेश्चन है, नीचे लिख देता हूं, sodium carbonate Na2CO3 होता है। जब हम सोडियम कार्बोनेट में रिक्रिस्टलाइजेशन कर देंगे, यानी 10 मोल्स वाटर ऐड कर देंगे, रिक्रिस्टलाइज कर देंगे, तब जाके हमारा क्या बन जाएगा, Na2CO3 dot ten H two O, है ना। And this is what, this is sodium carbonate decahydrate. क्या है भाई ये? ये है sodium carbonate, this is sodium carbonate decahydrate, decahydrate.
And we know that ये सोडियम कार्बोनेट डेकाहाइड्रेट ही तो हम लोगों का वॉशिंग सोडा होता है, यही तो है भाई वॉशिंग सोडा। तो भाई हम लोग अगर हम लोग को क्या कह रहा है, एक मिनट ये तो बंद हो जाता है बार बार, एक मिनट मैं क्वेश्चन देख लूं। हाँ, हम लोग को कह रहा है कि वॉशिंग सोडा से हम लोग सोडियम कार्बोनेट, आ, सोडियम कार्बोनेट से हम लोग वॉशिंग सोडा कैसे बनाते हैं। तो भाई सोडियम कार्बोनेट में अगर हम वाटर का रिक्रिस्टलाइजेशन कर देंगे, 10 मोल्स वाटर ऐड कर देंगे, तब जाके हम लोग का वॉशिंग सोडा बन जाता है। ओके स्टूडेंट्स, तो पहला हम लोग का क्वेश्चन सॉल्व हो गया। नेक्स्ट कह रहा है हम लोग का क्या, इसमें कह रहा है question give its chemical equation. तो केमिकल इक्वेशन तो हमने यहां पे दिखा ही दिया है ना, केमिकल इक्वेशन भी दिखा दिया, और कैसे करेंगे सोडियम कार्बोनेट में क्या करेंगे जो हम लोग का वॉशिंग सोडा बन जाएगा, है ना, इसको सोडा एस भी बोलते हैं। तो भाई हम 10 मोल्स वाटर ऐड करेंगे, वॉशिंग सोडा कंप्लीट हो जाएगा, बन जाएगा, प्रिपेयर हो जाएगा, दैट्स इट। तो हम लोग का दूसरा क्वेश्चन भी यहाँ पे सॉल्व हो गया। नेक्स्ट क्या कह रहा है, state the type of this salt, यानी ये जो आपको Na2CO3 दिख रहा है ये किस टाइप का सॉल्ट है, तो हम लोग को पता होना चाहिए यह एक बेसिक सॉल्ट होता है, ये एक बेसिक सॉल्ट होता है। ये कैसा है भाई, ये हम लोग का बेसिक सॉल्ट होता है। आगे क्या क्वेश्चन कह रहा है मेरे प्यारे स्टूडेंट्स, आगे क्वेश्चन कह रहा है नेम, हाँ, name the type of hardness of water which can be, uh, removed by it. देखो भाई, इससे जो है ना हम लोग वाटर का परमानेंट हार्डनेस को कम, आ, पूरी तरह से खत्म कर सकते हैं, रिमूव कर सकते हैं। हम लोग का जो वॉशिंग सोडा होता है उसका यूज किस चीज में किया जाता है, वाटर के परमानेंट हार्डनेस ऑफ वाटर को पूरी तरह से कंप्लीट, अ, खत्म कर देगा वो। तो वाटर का जो परमानेंट हार्डनेस है उसको खत्म करने के लिए, रिमूव करने के लिए हम लोग वॉशिंग सोडा का इस्तेमाल करते हैं। इसका मैं कारण आपको बता देता हूं। हम लोग जानते हैं कि वाटर जो होता है, वाटर में हम लोग का क्या-क्या प्रेजेंट होता है। वाटर में हम लोग का मैग्नीशियम सल्फेट प्रेजेंट होता है, कैल्शियम क्लोराइड प्रेजेंट होता है, है ना। अब इसी के वजह से हम लोग का जो वाटर है वो हार्ड हो जाता है। तो भाई इसको रिमूव करने के लिए यहां पर क्या किया जाता है, हम लोग का ये सोडियम कार्बोनेट डेकाहाइड्रेट ऐड किया जाता है। तो हम लोग देखिए भाई MgSO4 का रिएक्शन अगर किसके साथ, सोडियम कार्बोनेट Na2CO3 के साथ करवा दे तो यहां पर होता क्या है मेरे प्यारे स्टूडेंट, वो भी बता रहा हूं। और अगर कैल्शियम क्लोराइड, क्योंकि ये दोनों प्रोडक्ट रहता है ना वाटर में प्रेजेंट, और फिर हमने Na2CO3 मिला दिया, तब क्या हुआ। देखो भाई होता क्या है, यहाँ पर डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन हो जाता है, यहाँ पर टू पॉजिटिव, यहाँ पर टू निगेटिव, यहाँ पर टू पॉजिटिव, यहाँ पर टू निगेटिव। तो यहाँ पर सोडियम कार्बोनेट में बहुत सारे यहाँ पर कार्बोनेट आयन है। वो क्या होते हैं कार्बोनेट आयन, ये सारे कार्बोनेट आयन यहाँ चले जाते हैं और सल्फेट का आयन यहाँ पे चला आता है, यहाँ डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन हो जाता है। तो भाई बनता क्या है, यहाँ पर MgCO3 बन जाता है, जो कि वाटर में सल्यूबल नहीं होता है, वो वाटर में सल्यूबल नहीं होता। और उसके बाद हम लोगों का बन जाता है NaCl, नहीं Na2SO4 sodium sulphate, ये बन जाता है। अब देखिए ये जो आपको दिख रहा है ना मैग्नीशियम कार्बोनेट, ये वाटर में सल्यूबल नहीं होता। तो भाई वाटर में जो सल्यूबल नहीं है और इसके वजह से ही हार्डनेस था, तो इसको वाटर से हम लोग बाहर कर देंगे, रिमूव कर देंगे, तो भाई वाटर में जो है परमानेंट हार्डनेस जो होता है वो तो कम खत्म हो जाएगा, रिमूव हो जाएगा। और यहाँ पर वही बात है, यहाँ भी देखिए वही बात है, यहाँ पर two positive, two negative, two positive, two negative ions का एक्सचेंज हुआ। यहाँ पे कार्बोनेट आयन यहाँ पे आ गए, क्लोरीन के आयन उधर चले गए, तो यहाँ पर बन जाएगा, क्या बनेगा भाई, CaCO3 और प्लस में क्या बन जाएगा, NaCl बन जाएगा। और यहाँ पर CaCO3 calcium carbonate भी एक प्रेसिपिटेट होता है, व्हाइट कलर का प्रेसिपिटेट होता है। और ये जो है ना वाटर से अगर ये रिमूव हो जाएगा, वाटर से ये निकल जाएगा, तो भाई साहब वाटर का परमानेंट हार्डनेस क्या हो जाएगा, लॉस हो जाएगा, रिमूव हो जाएगा। तो ये कारण से हम लोग आ, मतलब कहने का मेरा मतलब है कि अगर हम लोग वॉशिंग सोडा ऐड कर देंगे वाटर में तो वाटर का परमानेंट हार्डनेस खत्म हो जाएगा, आ, उससे बाहर चला जाएगा, ठीक है, रिमूव हो जाएगा। तो I think आपको समझ में आ गया होगा, ये क्वेश्चन का पूरा सोल्यूशन मैंने बता दिया। तो इसको नोट करें, जल्दी से नोट कर लें। तो देखिए मेरे प्यारे स्टूडेंट्स, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, ये बहुत अच्छा सा क्वेश्चन है। क्या कह रहा है कि during electrolysis of brine a gas G is liberated at anode and when this gas G is passed through slaked lime a compound C is formed which is used for, uh, disinfecting drinking water. Okay, and इसमें पहला क्वेश्चन, ये तो स्टेटमेंट मैंने पढ़ दिया, इसमें क्वेश्चन पूछ रहा है write the formula of G and C. G and C का, अ, अ, फार्मूला आपको बताना है, केमिकल फार्मूला। दूसरा आप पूछ रहा है इसमें question state the chemical equation involve, यानी ये जो रिएक्शन है इसका केमिकल इक्वेशन आप लोगों को बताना है। तीसरा क्वेश्चन है कि what is common name of compound C, अ, ये जो कंपाउंड सी है उसका कॉमन नेम क्या है वो बताना है, और गिव इट्स केमिकल नेम, और इसका केमिकल नेम भी बताना है। ये क्वेश्चन 2020 में पूछा गया है। तो आइए मेरे प्यारे स्टूडेंट यहां तो आप लोग से क्वेश्चन यहां पर पहला क्या कह रहा है, <clears throat> कि आपको बताना है write the formula of G and C. G and C क्या है भाई, पहले मेरे को तो ये समझना पड़ेगा। तो जब ब्राइन, ब्राइन का इलेक्ट्रोलाइसिस होता है तो एक गैस निकलता है जी नाम का गैस। तो ब्राइन क्या होता है मैंने अभी बताया। ब्राइन क्या होता है सर, जब हम NaCl को अगर वाटर में मिक्स कर देंगे तो वो जो सोल्यूशन होगा ना वही होता है हम लोग का brine, that is brine solution. Okay, यानी ये दोनों जो है ना ब्राइन सोल्यूशन कहलाते हैं हम लोग के, brine solution. Okay sir, very good. Okay, ये हम लोग का ब्राइन अगर सोल्यूशन हो गया तो, तो जब ये रिएक्शन होता है ना तो जी पर तो एक जी गैस निकलता है जो कि एनोड पे निकलता है, एनोड पे। ओके सर, एनोड पे। तो देखो भाई एक्चुअल में होता क्या है, जब ये रिएक्शन होता है तो हम लोग क्या करते हैं, अगर ब्राइन के सॉल्यूशन में अगर हम लोग इलेक्ट्रिसिटी पास करवाते हैं, पहले मैं पूरा रिएक्शन करवा दूं, इलेक्ट्रिसिटी अगर पास करवाते हैं तो हम लोग का एक एल्केली बनता है डेट इज NaOH, और यहाँ पर एक क्लोरीन गैस और एक हाइड्रोजन गैस निकलता है। और मेरे को ये नहीं पता है कि क्लोरीन गैस कैथोड पे निकलेगा कि एनोड पे, कि हाइड्रोजन गैस कैथोड पे निकलेगा कि एनोड पे। तो मेरे को पहले ये कंफर्म करना है, तभी तो पता चलेगा कि यहाँ पर जी गैस है वो एनोड पे निकला है। तो जी गैस कौन सा गैस है, वो क्लोरीन है कि हाइड्रोजन है। यहाँ एक गैस रहता तो मेरे को कंफर्म हो जाते, लेकिन यहाँ पर दो दो गैस है ना, तो कौन सा कैथोड पे निकलेगा कौन सा एनोड पे निकलेगा तो मेरे को पता नहीं है। तो चलिए इसको प्रूफ करने के लिए मैं आपको अभी बता रहा हूं। देखो भाई होता क्या है, हम लोग जानते हैं, मैं एक एक्सपेरिमेंट से आपको यहां पर प्रूफ करवाना चाहूंगा। कारण क्या होता है कि ये देखो यहां पे, चलो मैंने यहां पर ये बना दिया, ओके, ये एक बीकर बना दिया, इसमें मैं एक कैथोड मान लेता हूं और एक एनोड मान लेता हूं। ये रहा हम लोग का कैथोड या एनोड, रुको अभी मैं मान लेता हूं, चलो ठीक है। यहां पर मैंने बैटरी भी जो लगा दिया इसमें, बढ़िया है सर, करंट फ्लो होगा बढ़िया। इसमें मैंने एक सॉल्यूशन ले लिया, चलो चलो मैंने इसमें एक सॉल्यूशन भी ले लिया। तो अब मेरे को बताओ ये NaCl और वाटर है, ये इसमें जो है NaCl और वाटर है, तो अगर मैं बात करूं NaCl, NaCl और वाटर का सॉल्यूशन है, तो ये दोनों जो कंपाउंड आपको दिख रहे हैं इसमें कौन-कौन से आयन प्रेजेंट होंगे। NaCl में दो आयन प्रेजेंट होगा, एक Na प्लस प्रेजेंट होगा और दूसरा Cl माइनस प्रेजेंट होगा। उसके साथ साथ अगर वाटर में बात करें तो वाटर में दो आयंस प्रेजेंट होता है, एक H पॉजिटिव प्रेजेंट होगा और एक और प्रेजेंट होगा दैट इज OH माइनस, OH माइनस। तो भाई ये जो सोल्यूशन आपको दिख रहा है जो कि एक ब्राइन सोल्यूशन है, this is a brine solution. इस ब्राइन सॉल्यूशन में आपको चार तरह के आयन दिखेंगे, एक Na पॉजिटिव, एक हम लोग का Cl निगेटिव, एक आपको H पॉजिटिव और एक आपको OH निगेटिव।
है ना। और मेरे को देखो इतना झंझट मैं इसीलिए ले रहा हूं कि मेरे को पता नहीं है कि भाई जी गैस ये है कि जी गैस ये है, मेरे को पता नहीं है ना कि कौन कैथोड पे निकल रहा है कौन एनोड पे, है ना। कोई एक गैस निकलता तो मेरे को कंफर्म हो जाते हैं, लेकिन एक गैस तो है नहीं, दो दो गैस है। तो मैं एक काम करता हूं, मैं एक काम करता हूं, ये देखो बड़ा टर्मिनल है, ये पॉजिटिव है तो इस पर पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा, पूरा पॉजिटिव। इधर निगेटिव है तो पूरा इस पे निगेटिव चार्ज आ जाएगा इस इलेक्ट्रोड पे। Very good sir, very good, आपने बहुत अच्छा कर दिया। चलो तो एक बात बताओ, हम लोग का पॉजिटिव आयन कौन कौन है? देखो ये एक Na पॉजिटिव, यहां पर ये पॉजिटिव आयन दिख रहा है, और ये H पॉजिटिव, ये दो दो, अ, हम लोग का पॉजिटिव आयन दिख रहा है। तो ये हम लोग का जो पॉजिटिव है ये हम लोग का एनोड होता है, पॉजिटिव एनोड होता है। लेकिन आप लोग अगर क्लास ट्वेल्थ में जाओगे तो ये फंडा गलत हो जाएगा। गैल्वेनिक सेल पढ़ोगे और भी तरह तरह का सेल पढ़ोगे ना तो उल्टा हो जाएगा ये बात। क्लास टेंथ के हिसाब से मैं बता देता हूं कि एनोड पॉजिटिव चार्ज होता है यहां, लेकिन अगर मैं बात करूं तो निगेटिव चार्ज भी एनोड हो, होते हैं। आप लोग पढ़ोगे क्लास ट्वेल्थ में तो आपको पता चलेगा इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री में। और ये मान लेता हूं ये, ये एनोड हो गया और ये कैथोड। देखो भाई, अगर आप लोग कंफ्यूज हो रहे हो कि सर भाई आ, मतलब एनोड और कैथोड में कंफ्यूजन हो रहा है, तो मैं आपको एक बता दूं, जहां पर ऑक्सीडेशन होता है, है ना, जहां पर ऑक्सीडेशन होता है वो हमेशा एनोड होता है, और जहां पर रिडक्शन होता है वो हम लोग का हमेशा कैथोड होता है। बस ये बात गांठ बांध लो, कभी भी नहीं भूल पाओगे। यानी जहां पर ऑक्सीडेशन होता है वो एनोड होता है, जहां पर रिडक्शन होता है वो कैथोड होता है। इसको याद रखने का ट्रिक ए ओ सी आर, आओ चोपलाल रंजीत, मैंने ये ट्रिक बनाया है, इसको आप याद कर सकते हो, या आओ क्रिस्टियानो रोनाल्डो, इस तरह से याद कर लो आप, ठीक है। एनोड पे ऑक्सीडेशन, कैथोड पे रिडक्शन, हमेशा ये बात याद रहेगा। चलो तो मेरे को ये लफड़ा तो सॉल्व हो गया। तो भाई अब देखो क्या होगा, अगर मैं बात करूं क्या एनोड पे क्या हो रहा है, अगर मैं एनोड पे बताऊं तो एनोड पे क्या हो रहा है। देखो भाई एनोड पे यहां पर निगेटिव चार्ज दिख रहे हैं, नहीं सॉरी एनोड लिया ना तो एनोड पे पॉजिटिव चार्ज दिख रहा है, तो दो दो पॉजिटिव चार्ज है जो दौड़ेंगे, जो जो दो दो पॉजिटिव चार्ज है। तो क्या आपको बताओ, आप मेरे को बताओ कि एनोड पर पॉजिटिव चार्ज है तो क्या इस टर्मिनल पर यानी इस इलेक्ट्रोड पे पॉजिटिव चार्ज आ जाएंगे कि निगेटिव चार्ज दौड़ेंगे इस पर? डेफिनेटली बात है निगेटिव चार्ज दौड़ेंगे, क्योंकि एनोड हमारा पॉजिटिव चार्ज है, तो इसके निगेटिव वाला जो है यानी इसके विपरीत जो है, इसके अपोजिट जो है, वही तो इससे कांटेक्ट में आना चाहेंगे, है ना, समझ में आ रहा है। तो एनोड पर दो आ, हम लोग के जो निगेटिव आयंस वो दौड़ेंगे, क्योंकि हम लोग जानते हैं एनोड जो, जो है वो पॉजिटिवली चार्ज होता है, तो इस पर जो आयंस होंगे वो निगेटिव आयंस ही अट्रैक्ट होंगे इससे। तो हम लोग का दो निगेटिव आयन दिख रहा है, एक क्लोरीन Cl नेगेटिव और एक OH नेगेटिव।
तो बताओ इस दोनों में से कौन पहुंचेगा, इस दोनों में से कौन यहां पर एनोड के पास पहुंचेगा? क्योंकि एनोड का कंडीशन क्या है, एनोड पर कोई एक आयन ही जा पाएंगे, कोई दूसरा आयन नहीं जा पाएगा। तो भाई साहब कौन जाएगा? तो देखो आप बताओ, आप लोग, अ, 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 ये वाला गेम खेलो, अच्छा एक ये छोड़ो, गेम छोड़ो, आप लोग अकेले बहुत तेजी से दौड़ पाओगे कि दो आदमी को लेकर बहुत तेजी से दौड़ पाओगे? अकेले एकदम तेजी से दौड़ पाओगे ना। तो देखो भाई यहां पर क्लोरीन जो है, क्लोरीन आपको जो दिख रहा है, एक मिनट, क्लोरीन जो है वो अकेला एटम है, लेकिन OH में दो दो एटम है, तो ये तो हार जाएंगे क्योंकि ये दो आदमी है, दो एटम है ना, दो आ-, दो एटम, आ, तेजी से नहीं दौड़ पाएगा, लेकिन एक क्लोरीन तेजी से दौड़ पाएगा। इसी के लिए आसानी से क्लोरीन इसके पास पहुंच जाएगा और हमारा जो OH है वो सोल्यूशन के नीचे ही रह जाएगा। तो OH को मैं यहां पे हटा देता हूं क्योंकि ये रेस से बाहर हो गया। अब क्लोरीन जो है क्या करेगा, क्लोरीन के पास अभी इलेक्ट्रॉन बहुत ज्यादा है। क्यों? क्योंकि नॉर्मल क्लोरीन की बात करें तो उसका एटॉमिक नंबर 17 होता है, तो उसमें 17 इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। लेकिन अब यहां देखो, यहां पर निगेटिव चार्ज हो गया, यानी इसके पास अभी 18 इलेक्ट्रॉन है, सॉरी 18, हाँ 18 इलेक्ट्रॉन है, यानी एक ज्यादा इलेक्ट्रॉन है। तो ये चाहता है कि हम क्लोरीन का गैस बन के उड़ जाए, ये चाहता है क्लोरीन गैस बन के हम उड़ जाए। तो भाई कैसे होगा? तो यहां पर इसको करना क्या होगा, इसको जो है अपना जो एक इलेक्ट्रॉन है वो लॉस करना होगा, तब जाके ये Cl बन जाएगा, है ना। तब इसके पास 17 इलेक्ट्रॉन रह जाएंगे क्योंकि एक इलेक्ट्रॉन तो वो लॉस कर दिया। तो क्या अकेला क्लोरीन एग्जिस्ट कर सकता है? नहीं कर सकता सर। तो उसी तरह से एक और क्लोरीन का वो इंतजार करेगा, वो एक इलेक्ट्रॉन लॉस करेगा, फिर दो क्लोरीन मिलेंगे और Cl2 gas बना के उड़ जाएंगे। और आपको नजर आएगा एनोड से, ये एनोड, एनोड से आपको क्लोरीन गैस निकलता हुआ नजर आएगा, एनोड से क्लोरीन गैस निकलता नजर आएगा। तो अब मेरे को क्वेश्चन क्या कह रहा है, अभी प्रूफ हो गया ना। एक मिनट सर, एक मिनट, मेरा को ये लॉक लग गया, एक मिनट, ओके। तो यहां पर देखो क्या कह रहा है कि हाँ, brine a gas G is liberated at anode. तो भाई ये जो क्लोरीन गैस है ना, यही तो हम लोगों का जी है। जी गैस जो है वो क्या है, क्लोरीन है, जो एनोड से हमको निकला। अब पता चल गया ना कि क्लोरीन गैस जो है हम लोगों का एनोड से निकला। पहले हमको कंफ्यूजन था हाइड्रोजन निकलेगा कि क्लोरीन निकलेगा, अब पता चल गया एनोड से कौन सा गैस निकलेगा, क्लोरीन गैस निकलेगा। ठीक है सर, बढ़िया। तो ये मेरे को कंफर्म हो गया। तो हम लोग का पहला क्वेश्चन सॉल्व हो गया, write the formula of G. G का फार्मूला तो हम लोग कर दिए क्लोरीन के लिए सी एल टू होगा। ओके, और सी क्या है सर, सी क्या है, तो सी भी देख लेते हैं। तो जी तो मेरे को पता चल गया, अब सी क्या है। When this gas, uh, G is pass through slaked lime a compound C is form. तो देखो भाई, uh, मैं यहां पे कर लूं, नहीं उधर तो क्वेश्चन होगा, कहां पे लिख दूं, यहां लिख देता हूं, ठीक है। तो कह रहा है कि ये जो जी गैस है, जी गैस क्या था, जी गैस हम लोगों का क्लोरीन था। अगर ये क्लोरीन गैस किसके साथ सर, किसके साथ, ये जो है जी गैस किसके साथ, स्लेक्ड लाइम के साथ। तो स्लेक्ड लाइम का केमिकल फार्मूला क्या होता है, सी ए ओ एच का होल ट्वाइस होता है। इसके साथ अगर रिएक्शन करेगा तो यहां पर एक कंपाउंड बनेगा, जिस कंपाउंड को नाम दे दिया गया है सी। तो बनेगा क्या, हम लोग को भी पता है C A O C L two बनेगा, पता है ना, C A O C L two बनेगा और वाटर बनता है इसके साथ साथ, है ना, यही तो बनता है। हाँ, तो यहां पर ये जो कंपाउंड बना ना, ये कंपाउंड को बोल दिया गया है सी है। तो इसका केमिकल फार्मूला क्या है, C A O C L two. समझ में आया? ओके, तो मैंने इसको भी बता दिया कि सी क्या है, सी का केमिकल फार्मूला C A O C L two है। ओके, अगला है, हाँ हो गया। अब दूसरा नंबर क्वेश्चन कह रहा है state the chemical equation involved. इसमें जो केमिकल इक्वेशन होगा वो केमिकल इक्वेशन भी बताना है। तो देखो भाई, मैंने केमिकल इक्वेशन भी लिख दिया, आसान है। फिर आगे देखिए, और तीसरा नंबर क्वेश्चन कह रहा है what is common name of compound C. ये जो कंपाउंड सी आपको दिख रहा है, इसका कॉमन नेम क्या है, इसका कॉमन नेम ब्लीचिंग पाउडर होता है। क्या है, ब्लीचिंग पाउडर। इसको हम लोग ब्लीचिंग पाउडर बोलते हैं। और इसका जो, अम, केमिकल नेम है, रियल केमिकल नेम है, वो क्या है, वो इसका नाम है कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड। कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड मैं लिख देता हूं, कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड, ठीक है। तो ये क्वेश्चन हम लोग का सॉल्व हो गया, तो इसको नोट डाउन कर लीजिए आप लोग। तो चलिए स्टूडेंट्स, यही सारा हम लोग का क्वेश्चन छूट गया था एसिड बेसिस एंड सॉल्ट में, जहां हमने सारे क्वेश्चन को डिस्कस कर लिया हूं। अगले वीडियो में हम आपसे मिलते हैं जिसमें हम लोग मेटल्स एंड नॉन मेटल्स का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको हम डिस्कस करवाएंगे विथ कंसेप्ट, ठीक है। तो अभी से भी पढ़कर अच्छा स्कोर लाया जा सकता है, तो आप लोग अच्छे से पढ़ें और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को तैयार कर लें। तो आज के इस वीडियो में बस हम इतना ही रखते हैं, हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, राधे राधे, जय श्री राम।